आज मैं आपको उन गाडियों के बारे में बताऊंगा जो कि इंडिया में VIP कार माने जाती हैं यानि अगर आप उन गाडियों को खरीदोगे तो आप भी एक बड़े आदमी दिखोगे तो आएए जानते हैं उन गाडियों को चलिए शुरू करते हैं टॉप लिस्ट प्रोवाइडर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें नए नए वीडियो देखने के लिए फोर्ड कमपनी के एंडेवर एंडेवर एक सैवन सेटर एस्यूवी कार है ये कार इंडिया में एक वी आईपी कार माने जाती है क्योंकि इस काड़ी को कोई आम आदमी नहीं खरीता है इसकी परफॉर्मेंस काफी बहत्रीन है और इस कार को आप कहीं पर मिल ले जा सकते हैं काड़ी में स्रिफ डिजल एंजन का ओफ्शन मिलता है जो कि 2.0 लिटर का इंजन है इसमें आपको स्रीफ डिजल इंजन को ओप्शन मिलता है जो कि 2.0 लिटर वाले इंजन है और कार के बेस वेरियंट के एक शोरूंग कीमत है 29,55,000 रुपे से लेके 23,25,000 रुपे तक की फिर इसी के टककर पर दूसरी कार है ये वो है टोयटा फोर्चुनर फोर्चुनर एक बेहतरिन एग्जामपल है वी आईपी गाड़ी का इंडिया में इस गाड़ी को इंडिया में सबसे जादे MPO रेमेल ले खरीदते हैं यानि पॉलिटीशन गाड़ी की लुकिंग काफी मस्त है और इसका इंजन तो काफी बेहतरिन है ये कार पैटर और डिजल दोने इंजन के ओप्शन में मिलती है इसमें 2.7 लिटर पैटर और इंजन मिलता है और 2.8 लिटर का डिजल इंजन कार की कीमत है 28,18,000 रुपे से लेके 33,24,000 रुपे तक की महिंद्रा स्कॉर्पियो इसकॉर्पियो एक ऐसी गाड़ी है जो कि लोगों को अपनी और खीचती है लंबे सफर पर जाने के लिए इस कार को बड़े लोग और बिजनिसमेन खरीदते हैं गाड़ी का डिजाइन इसके इंजन से काफी मेल खाता है जिसकी वज़े से ये गा 16,33,000 रुपे तक की मर्सरीज बैंज S किलास VIP गाड़ी की लिस्ट में मर्सरीज बैंज S किलास नाए ऐसा तो होई नहीं सकता ये कार एक सिडान कार है पर लगती एक लिमूजीन की तरह क्योंकि एक लंबी कार है मर्सरीज अपनी इस काड़ी को बैस्ट कार मानती है पूरी दुनिया में ये कार पैटल और डिजल दोन इंजन के ओप्शन में मिलती है इसमें 3.0, 4.0 और 6.0 इंजन का पैटल इंजन मिलता है और 3.0 इंजन का डिजल इंजन मिलता है कार की कीमत एक क्रोड पैंतिस लाग रुपे से लेके दो क्रोड अठतर लाग रुपे तक की ओडी A8L A8L एक बहुत बेहतरीन कार है इस कार को बड़े बिजनिसमेन ही खरी देते हैं ये कार एक VIP कार इस वज़े से है क्योंकि इसमें आपको काफी सारे बेहतरीन और लाजवाब फीचर्स मिलते हैं जैसके रेक्शन कंट्रोल, टायर प्रेशर मोनिटर, किलेस एंट्री, इंजिन इमोबिलाइजर, वेहिकल स्टेबिलिटी कंट्रोल और क्रेश सैंसर भी इसका इंटीर तो काफी बेहतरीन और लाजवाब है और कार में 3.0 लीटर V6 इंजिन मिलता है कार की कीमत है एक क्रोड सतस्सी लाग रुपे की PMW 7 Series 7 Series एक काफी पॉपुलर कार है इंडिया में ये कार अच्छी कासी भिग जाती है इंडिया में इस काड़ी को सरिफ अमीर आदमी और फेमस आदमी ही खरीदेते हैं और कार में डिजल और पैट्रल दोने इंजिन का बफ्षन मिलता है इसमें 3.0 और 6.6 लीटर का पैट्रल इंजिन मिलता है और डिजल में 3.0 लीटर का इंजिन मिलता है कार की कीमत एक कροड 22 लाग रुपे से लेके दो कроड 44 लाग रुपे तक की Toyota Innova Krista टोयेटा इन्नोव क्रिस्टा बेहतरिन और एफोल्डेबल गाड़ियों में से एक है इस कार को MP और MLA खरीदते हैं इंडिया में काड़ी की लुकिंग काफी अच्छी है इंजन पावरफूल है और रफ रोड के लिए भी परफेक्ट है ये कार डिजल और पैट्रोल नून इंजन के उप्शन में मिलती है इसमें 2.7 लिटर पैट्रोल इंजन मिलता है और 2.4 लिटर डिजल इंजन कार की कीमत है 15,36,000 रुपे से लेके 23,2,000 रुपे तक की लैंड रोवर रेंज रोवर लैंड रोवर रेंज रोवर बहुत लगजरी स्यूवी कार है इंडिया में हमेशा से ही इस कारी को आप रोड्स पर रफ रोड पर और यहां तक की कच्चे रोड पर भी चला सकते हैं ये कार इंडिया में डिजल और पैट्रोल दोन इंजन के उप्शन में मिलती है इसमें 5.0 लिटर पैट्रोल इंजन मिलता है और डिजल में 3.0 और 4.4 लिटर का इंजन मिलता है कार की कीमत 1.2.6 लाग रुपे से लेके 4.6.6 लाग रुपे तक की मरसरीज बैंस जी एलसी बैंस जी एलसी एक बेहतरीन स्यूबी कार है इंडिया में मरसरीज कंपनी जाने जाती है अपनी लक्सजरी नयाजरी लाइबर प्रैक्टिकल कार और बेहतरीन परफोर्मेंस वाली गाड़ियों के लिए इस कार को अमीर आदमी बहुत खरी देते हैं ये कार पैटल और डिजल दोने इंजन के ओप्शन में मिलती है इसमें 3.0 लिटर पैटल इंजन मिलता है और 3.0 लिटर डिजल इंजन कार की एक शोरूम कीमत है 87,6,000 रुपे से लेके 88,20,000 रुपे तक की टोयटा लैंड क्रूजर लैंड क्रूजर एक बेस्ट SUV कार है इंडिया में लैंड क्रूजर की लेपोडेशन बहुत अच्छी मानी गई है इंडिया में इस गारी को फिलाल बंद कर दिया गया है इंडिया में यूगि इसको दोबारा लॉंच करा जाएगा इसी साल में इस और कार की कीमत है एक क्रोर 47 लाक रुपे की तो ये 10 गाड़िया वो हैं जो VIP कार मानी जाती हैं इंडिया में जो कि सबसे ज़्यादे फेमस हैं VIP गाड़ियों में आपको इन कारों में कौन सी कार सबसे अच्छी लगी हमें कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताईए